तो गाइस अभी के टाइम में कुछ इस तरीके का Photo से स्कैनिंग वाला Reels video बनाते हैं instagram पे तो 100% वायरल होने वाला है, क्योंकि फ्रेंड्स आजकल यही तो चल रहा है। तो कैसे बनाना है वही तो आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको अपने फ़ोन में VN app install कर लेना है, जो प्ले स्टोर पे भी मिल जाएगा और ऐप स्टोर पे भी मिल जाएगा। ओपन कर लेना इंस्टॉल करने के बाद। जैसे ही ओपन होगा आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपको प्लस पे क्लिक करना और न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है और Photo वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपने गैलरी से जिस जिस भी Photo से बनाना चाहते हो उस Photo को अपने गैलरी से सेलेक्ट करना है। जैसे कि मैं यहाँ से Photo कुछ सेलेक्ट कर लेता हूँ, एक दो Photo को, ताकि हम आपको दिखा सकूँ। यहाँ पे पहला नंबर पे सेलेक्ट कर लिया और दूसरा नंबर पे सेलेक्ट कर लिया और और सेलेक्ट कर लेते तीसरा नंबर पे। और जितना Photo चाहे उतना Photo आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं लगभग यहाँ पे दो ही तीन Photo सेलेक्ट करूँगा, ज़्यादा Photo चार Photo रहने देता हूँ। नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद Photo हमारे सामने आ जाएगा। सबसे पहले ऊपर ओरिजिनल पे क्लिक करके 960 रेशियो सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद से Photo पे क्लिक कर देना है। इतना काम करना है और यहाँ पे आना है, इसके जस्ट लास्ट में आपको एक ब्लैक Photo दिखेगा, इसको डिलीट कर देना है। और यहाँ पे अपनी Photo को कुछ इस तरीके से जूम कर लेना है। अब यहाँ पे जैसे ही जूम करेंगे तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपको नीचे की तरफ देखेंगे तो टाइम दिखेगा, कितने टाइम यानी कितने सेकंड तक आपका वीडियो चल गया है वो दिखता है यहाँ पे। तो आपको यहाँ पे डेढ़ सेकेंड यानी 1.5 सेकेंड पे लेकर आना है और कैंची पे क्लिक कर देना इस तरीके से। ऐसे करके फ्रेंड्स आपको दूसरे वाले Photo को भी कट कर लेना। अब इसको हम करते हैं साढ़े चार, कट कर दिया और फिर इस वाले पे आएंगे, इसको हम कर देंगे साढ़े सात कट और इसको भी कर लेते हैं कट, दस पचास कट। हमारा ये आधा आधा हो गया, देख सकते हैं हो गया ना। इस तरीके से सभी को कट कर लेना है, फिफ्टी फिफ्टी एकदम एक्यूरेट से फिफ्टी फिफ्टी होना चाहिए, यानी आधा आधा होना चाहिए। डेढ़ सेकेंड ये भी होना चाहिए और डेढ़ सेकेंड पीछे वाला पार्ट भी होना चाहिए। इस तरीके से कट कर लेना है। अब कट करने के बाद से इस तरीके से आपको जूम कर लेना है, थोड़ा सा जूम करना पड़ेगा। अब यहाँ पे स्टार्टिंग वाले पॉइंट पे आ जाएंगे। यहाँ पे ऊपर आपको दिखेगा tap to add sticker PIP, इस पे आपको क्लिक करना है और Photo वीडियो पे क्लिक करना है और यहाँ पे Photo पे क्लिक करना। जो भी मैं मटेरियल यूज करने वाला हूँ उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देती हूँ, वहाँ से जाके इजीली डाउनलोड। और एक ब्लैक Photo को यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेंगे, ब्लैक Photo आ जाएगा। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिलेगा फिल, फिल पे क्लिक कर देंगे, पूरा कवर कर लेगा। अब जैसे ये कवर कर लेगा आपको यहाँ पे इसको करना क्या है, जो डेढ़ सेकेंड पे आपने कट किया था ना, तो आपको इसको भी डेढ़ सेकेंड पे लेकर आना है और इसको भी ब्लैक Photo को कट कर लेना है। तो मैं इसको भी कट कर लेता हूँ यहाँ से कैंची पे क्लिक करके और पीछे वाले पार्ट को डिलीट कर देंगे। इतना काम यहाँ पे करना, आप थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं इतना पे।
अब यहाँ पे देख सकते हैं हमारा ब्लैक Photo यहाँ पे लग चुका है कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पे देखिए ब्लैक Photo पे क्लिक करना है। ब्लैक Photo पे क्लिक करने के बाद से नीचे की तरफ आप आएंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा मास्क, इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे मिरर का ऑप्शन मिल जाएगा, मिरर पे आपको क्लिक करना है। अब इसको जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये दोनों लाइन को कुछ इस तरीके से करेंगे तो ये पतला होता जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे पतला करने के बाद से यहाँ पे ऊपर एक एरो दिखेगा और नीचे एरो दिखेगा, इस पर उंगली इस तरीके से रखना है और कुछ इस तरीके से और पतला कर लेना है आपको। देखिए मैं इसको इतना और पतला कर लिया, इतना पे लगभग कर लेना आपको भी, हाँ ठीक है। पतला करने के बाद से सबसे पहले इसको ऊपर की तरफ इस तरीके से लेकर जाना है और यहाँ पे की फ्रेम दिखेगा, इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद से स्क्रॉल करके इसको इतना पे लगभग लेकर आना है और ज़्यादा दूर नहीं, इतना ही पे लेकर आना है। और फिर आपको इसको स्क्रॉल करके नीचे की तरफ इस तरीके से लेकर आ जाना है और फिर आपको इसको धीरे से सरकाना है इतना पे लगभग। आ, इसके बाद से फिर इसको ऊपर की तरफ कर देना है इस तरीके से। फिर से आपको स्क्रॉल करना है उतना ही के लगभग इतना पे, आ, फिर इसको नीचे की तरफ लेकर चले आना है। फिर से आपको इसको आगे लास्ट तक आ जाना है और इसको ऊपर पूरा कर देना है इस तरीके से। इतना काम करना है यहाँ पे। अब करने के बाद से ओके कर देंगे। अब ओके करने के बाद से कुछ इस तरीके का हमारा ये Photo देख सकते हैं, स्कैनिंग वाला इफेक्ट यहाँ पे ऐड हो चुका है। अब यहाँ पे हमारा Photo जो है ये तो पूरा आ, कलर में दिख रहा है, तो इसको हम ब्लैक करेंगे ताकि हमारा स्कैन होने के बाद से कलर में आ जाए, वो वाला हम इसमें लगाने वाले। तो इसको हम Photo पे क्लिक करेंगे, फिल्टर पे आएंगे और यहाँ पे एडजस्ट पे आएंगे और यहाँ पे सेचुरेशन पे आकर इसको हम पूरा माइनस कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पे अप्लाई टू ऑल लिखा हो तो अप्लाई टू ऑल पे नहीं क्लिक करना है, बस ओके कर देना इसी पे। अब यहाँ पे आपको आ जाना है, ये आगे वाला जो Photo है इस पर क्लिक करना है, इसको भी कलर को आपको ब्लैक कर लेना है। यहाँ पे सेचुरेशन पे आके देखिए यहाँ पे मैं ब्लैक कर लेता हूँ इसको भी, यानी जो भी Photo का पहला पार्ट है इसको हम ब्लैक कर लेंगे। तो यहाँ पे सेचुरेशन पे आएंगे, सेचुरेशन पूरा माइनस कर देंगे, ब्लैक हो जाएगा। और एक Photo बचा, इसको भी हम ब्लैक कर लेते हैं। ब्लैक करना कोई बड़ी बात नहीं है, सिंपल है। देखो जैसे मैं कर लिया, सभी का हो गया। यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से स्कैन होगा। अब हमारे सामने कुछ इस तरीके से आएगा। यहाँ पे कई चीज़ ऐड करेंगे जिससे और मस्त हो जाएगा। यहाँ पे देखो फ्रेंड्स, आपको ये जो दिख रहा है ना प्लस बटन, प्लस बटन पे क्लिक करना है और ये वाला जो ऑप्शन है ना इस पर क्लिक कर देना, यानी ट्रांजिशन जो है इसको अप्लाई कर देना और यहाँ पे अप्लाई टू ऑल पे क्लिक कर देना। अप्लाई टू ऑल पे क्लिक करने से पहले आपको ओके कर लेना है, ठीक है। ओके कर देना, आप प्ले करके यहाँ पे देख लेना है कैसा चल रहा है, मस्त हो गया। अब यहाँ पे आपको अगले Photo पे आना है। अब यहाँ पे आने के बाद इसको करना है क्लिक और यहाँ पे लिखा हुआ दिखेगा डुप्लीकेट, डुप्लीकेट करना है और इसको स्क्रॉल करके देखो इस तरीके से छोटा कर लेते हैं थोड़ा सा, स्क्रॉल करके आपको यहाँ पे लेकर आना है। अगले वाले Photo पर लाकर इसे हम ऐड कर लेंगे। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं अगले Photo पे ऐड कर लिया हमने कुछ इस तरीके से। अब इसी को हम फिर से डुप्लीकेट करेंगे, फिर पीछे वाला जो Photo है उस पर ले जाकर ऐड कर लेंगे अगले वाले Photo पे। यहाँ पे इसको भी ऐड कर लिया, फिर से इसको डुप्लीकेट करेंगे और इसको मूव करा के इस पीछे वाले पार्ट पे Photo पे लाकर ऐड कर देंगे। अब कुछ इस तरीके से हमारा ये Photo स्कैन होगा और कुछ इस तरीके से दिखेगा। यहाँ पे जो सेकेंड वाला पार्ट जब आ रहा है ना, तो यहाँ पे आपको वही वाला ट्रांजिशन ये वाला अप्लाई कर लेना है। यहाँ पे फिर से मैं इस Photo के पास आया, इस पे भी क्लिक किया प्लस पे, इसको भी ये वाला अप्लाई कर दिया और इस Photo के पीछे आएंगे, इस पे भी वही अप्लाई कर देंगे। अप्लाई करने के बाद से कुछ इस तरीके से हमारा ये रेडी हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से अच्छा लग रहा है ना। अब यहाँ पे ये जैसे ही कंप्लीट हो जाए, यहाँ पे एक चीज़ ऐड करना है, वो क्या है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं वैसे नॉर्मल चल रहा है तो अच्छा नहीं लगा, तो इस पे हम स्कैनिंग वाला साउंड लगाएंगे। उसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं टेप टू ऐड स्टिकर वाला, उसी ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अब अपने गैलरी में चले जाएंगे और मैंने एक एक वीडियो क्लिप यहाँ पे रखा है जो साउंड है स्कैनिंग वाला, उसको सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद से वो आ जाएगा। यहाँ पे एक्सट्रैक्ट ऑडियो लिखा हुआ दिखेगा, इस पर क्लिक करके ऑडियो निकाल लेंगे और इस वीडियो को यहाँ से डिलीट कर देंगे और प्ले करके सुन लेंगे किस तरीके से चल रहा है। देख सकते हैं यहाँ से यहाँ से अच्छा लग रहा है, तो इसको हम जो फालतू आगे का पार्ट है उसे कट करके निकाल देंगे या इस तरीके से कट कर लेंगे, इसको मूव करा के आगे की तरफ कर देंगे इस तरीके से। अब यहाँ पे देखिए मैं प्ले करके दिखाता, थोड़ा सा और इसको हम कट करेंगे। देखिए यहाँ से हम थोड़ा सा कट करेंगे, ये फालतू हो जा रहा है, मैच नहीं कर रहा, तो इसको हम डिलीट कर देंगे। और यहाँ पे अब देखिए इतना पे अच्छा लग रहा है। अब यहाँ पे ये तो हमारा हो गया, ये जैसे ही स्कैन हो जा रहा है ना, तो उसके बाद से साउंड को हम यहाँ से कट कर लेंगे। जैसे ही स्कैन होके हट जा रहा है तो साउंड को उतना ही रखेंगे, स्कैन होने के बाद से हटा देंगे साउंड को। आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। अब इसको फिर से इस पर क्लिक करेंगे और इसका भी डुप्लीकेट करेंगे और जहाँ पे हमारे स्कैनिंग वाला लगा हुआ है उस पर ले जाएंगे और इसको वहीं पे हम सेट कर लेंगे इस तरीके से। और फिर से इस पर क्लिक करेंगे, इसको डुप्लीकेट करेंगे और फिर पीछे वाले पे ले जाके जहाँ स्कैनर वाला हमने बना रखा है वहाँ पे ले जाकर इसे छोड़ देंगे इस तरीके से। फिर से इसको डुप्लीकेट कर लेंगे और इसके Photo, इसके पीछे वाले Photo पे ले जाके हम ऐड कर देंगे। अब देखिए मैं प्ले करके दिखाता हूँ।
तो देख सकते हैं काफ़ी प्यारा लग रहा है। आप चाहें तो इस पर एक बैकग्राउंड म्यूजिक भी लगा सकते हो जिससे और अट्रैक्टिव हो जाए, ठीक है। तो मैं बैकग्राउंड म्यूजिक नहीं लगाऊंगा, ऐसे ही अच्छा लग रहा है। अब इसको बन जाने के बाद से सिंपल आपको शेयर पे क्लिक करना है और यहाँ पे टेन एटी पी सिक्सटी कर लेना, इसको इतना पे लगभग कर लेना, एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना। ये वीडियो आपकी गैलरी में बन के रेडी हो जाएगा। फिर इसे आप instagram पे अपलोड कर दीजिएगा। वीडियो पसंद है तो लाइक करना, शेयर करना, प्यारा सा कमेंट करना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लेना। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।